क्या कुछ है जो गौतम बुद्ध नगर में याने कि नौइडा में उनके समीकरण क्या चल रहे हैं मुद्धे क्या चल रहे हैं किस ओर चुनाव जा रहा है बिना किसी देरी के आप लोगों से सर्चा को शुरू करता है कि लोगसभा का चुनाव है लेकिन दिल्ली के बिल्कुल करीब है तो देश का जो सरकार बनाने की बात है किन मुद्धों पर आपको लगता है इस बार का वोट हो रहा है कि इस बार का चुनाव आगे बढ़ रहा है कि देखू वैसे तो इसमें बेरूजगारी भी जुड़ी हुई है और इस पेसली जो अभी पिछले दस साल में जो मोदी जी ने किया जैसे डिफैंस को मजबूत किया है या हमारे रोड वगरा इनका इस्फाक्चर जो यह बहुत अच्छे किये हैं उसके बाद उन्होंने जो ब्रस्टा चार पर एक बहुत बड़ा अटेक किया है इस से उनकी चबी दिन वाई डे बढ़ती जा रही है और हालांकि खीक है कमपीशन अच्छा है कोंके वह भी सब लोग इखटे हो गएं लेकिन अंदुरूनी जो चर्चा है जो इनों बदला किये जैसे मुस्लिमों के लिए तीन तलाट भी हुआ एक रंक एक पैंसर डिफैंस वालों के लिए हुई है सबी गरीबियों के लिए आज तक फिरी अनाजर ये बड़ासन भी जा रहा है तो उससे जो है मोदी जी की चबी बहुत अच्छी बनी है और उत्तर पिर्देश में इस प्रिशली क्यों क से भी उनको बहुत गेन मिल रहा है डबल कॉंबिनेशन का कुछ फाइदा हो सकता डबल इंजन की सरकार है उसका पूरा-पूरा फाइदा बीजेपी को जरूर होगा बिल्कुल बगल में थे डेड़ सारे विचार सुंड़े दोर मुस्कुराहट बीदी चेहरे पे कारण क् मुस्कुराहट का कारण है यह दो तरह की बाते कर रहे ही। पच्छ में अननू समय आती है सरकार आती जाती रहे है एक तरपा कारवाई नहीं होती है। में जो का दो हो Durma b spécial से जत्वानुद मुलती कीते हुए रहता हुए कोई भी ब्यक्ति जेल नहीं ठीक नहींıs तब में लमस्क्रांटि मेरी बनागा जो भी आई कोई कुछ कह द्रॉत कोई तरल का जनते हैं इस बात को लेकिन इक्तरपा कारवाई और यह ताना सा सरकार ठीक नहीं है मेरा कहने का उद्देश यह है सरकार कोई भी हो सब अपना-पना रॉब दिखाते हैं लेकिन एक्तरपा नहीं अगर जनता ने किसी आदमों को चुनाया तो जनता के चुनाब होने के बाद अगर वो गर जाती है सरकार तो उसको जेल में डालो उसकी कारवाई करो जो उसने किया उसको कडि से कडि कारवाई किरी जाया लेकिन फिलाल मुखमंत्री के बगर चल लिए दिल्ली नौईडा में तो दिल्ली की बात तो खुब है कि अपका नाम मिश्टर शिवयादव है शिव जी ने कहा सहाब मैं आपका नाम पूशना बूल गया मेरा नाम शाशी कुमार गौर है और यह लोगतंत्र की खासेत होती कि बगल बगल है लिए साथ कोई भी सरकारा है किस काम के लिए कंड़ से आवाज आगे विकास का और ये होता है कि कई वार सवाल मैं आपसे पूछोंगा चलि एक bar के लिए पार्टी या पार्टी वाली बात करनी हो तो कर सकते हैं, लेकिन मुद्धा क्या दिमाग में होगा बतौर वोटर? मुद्धा यह होगा, जी सबसे बड़ा मुद्धा है प्रदेश में गुंड़ागर्दी खतम होना, सबसे बड़ा मुद्धा ही है, कि एक आम जनता जो है, गुंड़ों से बहुत डरती थी, लेकिन आज माइंड फिरी होका आदमी काम कर रहा है, तो योगी जी बहुत अच्छा काम कर दे हैं, मोधी जी, तो मैं चाहूंगा सभी ने वोट दें, और कम सगम 15-20 साल तक ये बने रहे हैं, आपका नाम? अतुल वालिया, अतुल जी, आपको लगता है, राज्य सरकार के कामों का जो परिणाम है, वो लोग सभा का जो काम होता है, वो लोग सभा का कनवर्ड होते हैं वोट उसमें, तो निश्चित वूप से कम सगम 78 सिट वीजेपी की आएगी, आप उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, पूरे उत्तर प्रदेश की, हाँ मैं बिलकुल जोड़ी है, मैं अपने इसी बाई से कहना चाहूंगा, कि चाहे वो मुख्यमंत्री हो, चाहे पिरधान मंत्री हो, अगर वो ब्रष्टाचार करता तो उसका वेट नहीं करना चाहिए, यह कब मुख्यमंत्री पद से उतरेगा, और कब इसको अरेस्ट किया जाएगा, अगर उसने ब्रष्टाचार किया है, कहते हैं न कोई चीज अगर कोई पोड़ा निकला है, अगर वो पकने के बाद उसको करोगे तो उतना वो नहीं है, उसको तुरंत काड़ दो, वो ठीक हो जाएगा, तो अभी जो ये इनकी पकड़ा धकड़ी हुई है, अगर ये सब सही थे, तो दो साल से वो सतेंदर जैन क्यों पड़े हैं, उसके बाद संजे सिंग ने ऐलन किया कि मुझे कोई अरेस्ट करकर दिखा दो, किसी ने कोई दोसमनी थोड़ी है, उसके पास सबूत है, और ऐसे तो अगर ये अपोजिशन में होते तो नितिस कुमार आज तक क्यों नहीं अरेस्ट हुए, बाल ठाकरे, उदव ठाकरे क्यों नहीं अरेस्ट हुए, ममता बेनर जी आज तक क्यों नहीं अरेस्ट हुए, जिसने जो किया है, मोधी के जमाने में, मतलब कहते हैं न, देर हैं देर नहीं आया तो तुरंट है तुरंट है इसमें यह अभी दस साल में ही यह थी तेह हुई है तुरंगे एक तर्थ तो ठीक है कि अगर मान लिजिए सरकार वाली बात जोब कह रहे हैं कोई पक्षा विपक्षा लेकिन दो साल से अदालत में जबानत की कुशिशिव देरे अगर जील में रखी है और यह तर्क बार बार आता है कि अदालत में जबानत क्यों नहीं दे दिय क्यों नहीं बागते शुक्तार में यहां कंदमिर हगे अध्यें आर्यक जोने से चाहिए जाए हैंधों गार राख के अन्हीं क्यों सान्य पीज़ागत नहीं है श्रards नहीं दूस्सिश्टी को स questo अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें